नमस्कार, मैं हूं आपके साथ kavendra chauhan। तो एक बार फिर हाजिर हैं हम Tax Planning के साथ। आपके कठिन से कठिन सवालों के आसान भाषा में हम आपको देते हैं जवाब। तो इसमें आज मेरे साथ मौजूद है मेरी मदद करने के लिए रजनीश शुक्ला जी। रजनीश शुक्ला जी जाने माने चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं। रजनीश जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस खास प्रोग्राम में।
धन्यवाद कावेंद्र जी।
तो रजनीश जी, आज सबसे पहला सवाल, Capital Gain, बहुत लोगों के आसपास से होकर गुजर जाता है ये नाम। Capital Gain में वो कौन सी इनकम है जो टैक्सेबल होती है, ये जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि इनकम आ जाती है वो कब Capital Gain के अंदर जाती है, कब वो इसमें टैक्सेशन के जो कैटेगरी है उसके अंडर आती है।
अ, कावेंद्र जी, अ, हम लोग के डिस्कशन इस पे हुए हैं पीछे भी कि हमने हेड्स ऑफ इनकम की बात पीछे करी थी, जिसमें हमने सैलरी की बात करी थी, अ, हाउस प्रॉपर्टी की बात करी थी, फिर उसके बाद हमने profits and gains of business and profession, capital gain और इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज की बात करी। तो इन पांच हेड में से जिनमें हम इनकम को कंसिडर करते हैं ईयर एंड में अपनी इनकम को टोटल असेस करने के लिए, उसमें से Capital Gain भी आता है। Capital Gain अपने आप में एक स्पेसिफिक और स्पेशल चैप्टर है Income Tax एक्ट का, अ, जो सेक्शन 45 से लेकर सेक्शन 55 ए तक को कवर करता है। तो इम्पॉर्टेंट है और रादर Tax Planning जैसा कि आपके प्रोग्राम का भी नाम है, तो कहीं ना कहीं Capital Gain भी उसमें आपको सपोर्ट करता है अगर प्रॉपर तरीके से आपने इन्वेस्टमेंट को प्लान किया है अपना। प्लीज़ कावेंद्र जी।
बिल्कुल, देखिए, क्योंकि गेन का यहाँ पर शब्द का जिक्र हो रहा है तो गेन हो रहा है या गेन हो या फिर प्रॉफिट हो, जहां पर गेन या प्रॉफिट जैसे वर्ड सामने आते हैं तो वहां पर सामने एक और चीज निकल कर आती है, वो है Asset. तो ये बताइएगा रजनीश जी कि कैपिटल Asset क्या है फिर यहाँ पर, क्योंकि गेन जिससे आ रहा है वहां पर Asset की बात हो रही है, तो यहाँ पर कैपिटल Asset क्या है?
देखो, जब इनकम को डिस्ट्रीब्यूट किया Income Tax डिपार्टमेंट ने, तो आपने एज अ सैलरी जो कमाया उसको आप सैलरी के लिए उधर लेके चले गए। आपने कोई बिजनेस किया, बिजनेस के थ्रू कोई इनकम हुई, आप उसको पीजीबीपी में लेके चले गए। आपके पास कोई हाउस प्रॉपर्टी थी, आपको रेंटल वगैरह है, वो आप वहाँ लेके चले गए। कुछ बच गया जैसे ब्याज वगैरह की इनकम होती है जिसको आप इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में लेते हो। अब छोड़ के इसको बात करें तो इसके अलावा भी कई सारे ऐसे ट्रांजैक्शंस होते हैं, जैसे आपने प्रॉपर्टी सेल की हो, आपने शेयर सेल या परचेज करे हो, तो ये कुछ ऐसे ट्रांजैक्शंस होते हैं जो बाकी के चार हेड्स में कहीं ना कहीं फिट नहीं होते हैं, हम उनको फिर Capital Gain में लेके आते हैं। आपके एसेट्स हो गए, आप एग्जांपल जैसे अभी बोला मैंने, हाउस प्रॉपर्टी हो गया आपका, आपने कल को कोई कार अपनी सेल करी, एज एन इंडिविजुअल आपने सेल करी है, कंपनी के Asset के में हम बात नहीं कर रहे हैं जहाँ पे स्टॉक इन ट्रेड उसको कंसिडर कर रहे हो। तो अगर स्टॉक इन ट्रेड नहीं है तो आपने अगर अपनी कार सेल आउट करी है, आपने कोई और ज्वेलरी वगैरह सेल आउट करी, शेयर सेल आउट करी, तो इन सबको उन्होंने Capital Gain के हेड में डाला है। आप इनको जब बेचते हो तो उससे होने वाली इनकम या लॉस को हम Capital Gain हेड में एसेस करते हैं। प्लीज़ कमेंट।
जी बिल्कुल, देखिए जैसा कि आपने सेल का जिक्र किया कि हम अपनी किसी Asset को जब सेल करते हैं तो सेल तो तभी कर पाएंगे जो Asset पहले पा हमारे पास होगी। तो ऐसे में एक चीज़ है, एक वर्ड है हमारे पास कोई Asset जो है मैंने जल्दी में खरीदी है और कोई Asset जो है वो मेरे पास बहुत पहले से है, मान लीजिए पुश्तैनी है मेरे पास, तो ऐसे में एक वर्ड जो निकल कर आता है वो है long term capital asset. Long term capital asset क्या है यहाँ पर? इसको डिफरेंशिएट क्यों किया गया है कि लॉन्ग टर्म है, इसका मतलब शॉर्ट टर्म भी होगा कुछ, इन दोनों के बीच का अंतर और ये लॉन्ग टर्म कैपिटल Asset क्या है?
कावेंद्री, जब आप Asset की बात करते हो तो Asset की यूसेज हो जाती है। यूसेज होती है, हो सकता है आप Asset को एक साल के लिए यूज़ कर रहे हो, दो साल के लिए यूज़ कर रहे हो, हो सकता है आप उसको बहुत लंबे टेन्योर के लिए यूज़ कर रहे हो। उनका यूसेज और उसके यूसेज का इम्पैक्ट कहीं ना कहीं हमारे इनकम जो हम Capital Gain में बात करते हैं उसको इम्पैक्ट डालता है। जैसे अब हमने कहा कोई Asset हमारा बहुत लंबे समय के लिए यूज़ होने वाला है, तो उस तरीके के Asset को वो लेके जाते हैं कि लॉन्ग टर्म Asset के थ्रू। उन्होंने देखो डिफाइन करने की कोशिश करी, Asset नॉर्मली उसका लंबा यूसेज हो जाता है और हमने उसको लंबे समय तक रखा भी अपने पास, तो उसको लॉन्ग टर्म Asset की कैटेगरी में डाल देते हैं। जो नॉर्मली अगर Asset हमने बहुत कम टाइम के लिए यूज़ किया है, जैसे इन्होंने पीरियड क्लासीफाई कर दिया आपकी 12 महीने, 24 महीने, 36 महीने का, अगर उस पीरियड के अंदर ही हम यूसेज करते हैं या उसको सेल आउट कर देते हैं तो उसको वो शॉर्ट टर्म कैपिटल Asset में लेके जाते हैं। तो जब इन्होंने वर्ड दो ले लिए, शॉर्ट टर्म कैपिटल Asset और लॉन्ग टर्म कैपिटल Asset, तो जो गेन भी होने वाला है, अगर हमारा पीरियड उसको हम लंबे समय के लिए रोकते हैं तो जो गेन होगा वो लॉन्ग टर्म Capital Gain के तरीके से उसको एसेस करेंगे, उसका ट्रीटमेंट हम अलग तरीके से करते हैं Income Tax में। जो शॉर्ट टर्म वाले होगा उसकी कैलकुलेशन के लिए मापदंड अलग हो जाते हैं। प्लीज़ कावेंद्र
ये देखिए, जैसा कि हमारे शो का नाम ही है Tax Planning, तो इसमें हम मदद करते हैं लोगों की कि कैसे वो टैक्स को बचा सकते हैं। देखिए, टैक्स आप ही को देना है, लेकिन उसको बचाना कैसे है, इस पे हम लगातार आपकी मदद करते हैं। और रजनीश जी जैसा कि हमेशा मेरे साथ रहते हैं इस पर आपके सवालों के भी जवाब देने के लिए। यहाँ पर रजनीश जी, जैसा कि अभी आपने लॉन्ग टर्म कैपिटल Asset के बारे में लोगों को जानकारी दी, इसके साथ ही लॉन्ग टर्म Capital Gain और शॉर्ट टर्म Capital Gain ये क्या है?
सर, हमने हमारे पास कोई Asset है और हम उस Asset को कल को बेचने जा रहे हैं, तो उस समय हम ये असेस करते हैं वो हमारे पास कितने समय के लिए था। अब Asset को भी आप कई हिस्सों में कैटेगरी में तोड़ दो, हमारी जैसे प्रॉपर्टी हो सकती है, हाउस प्रॉपर्टी की आप बात कर लो तो उसके लिए मापदंड अलग हो गए। जैसे उन्होंने कहा उसको अगर आप 24 मंथ से ऊपर के लिए रखते हो तो आपका वो लॉन्ग टर्म Capital Gain में चला जाएगा, अदरवाइज उसको शॉर्ट टर्म Capital Gain में कर देंगे। शेयर्स की आप बात करते हो, अगर शेयर्स आपके पास हैं तो 12 महीने तक के लिए वो शॉर्ट टर्म में उसको असेस करते हैं, 12 महीने से ऊपर की अगर आपके पास होल्डिंग हो जाती है उसको लॉन्ग टर्म में लेके चले जाते हैं। फिर इसके बाद ऐसे ही डेट ओरिएंटेड फंड की बात, अभी हमने इक्विटी के पीछे बात करी, अब next step debt oriented fund की है, वो उसके लिए अभी भी टाइम वही छत्तीस महीने का चलता है। हाउस प्रॉपर्टी हो गया, और इसके अलावा अगर कोई Asset बचता है नॉर्मल कोर्स में तो उसको 36 महीने का पीरियड कंसिडर करके चलते हैं। तो इसके अंदर जो आ जाएंगे उसको हम शॉर्ट टर्म कैपिटल Asset मानेंगे, शॉर्ट टर्म की ट्रीटमेंट करेंगे, जो इसके बाहर चला जाएगा उसको लॉन्ग टर्म के तरीके से हम ट्रीट करेंगे।
क्योंकि देखिए रजनीश जी, जब आम राय जब हम लेते हैं तो उसमें ये चीज़ निकल कर सामने आती है कि लोग दरअसल बहुत चिंतित हैं कि उनके पास एक Asset है, वो उसको बेचते हैं तो उनको ये पता करना बहुत ज़रूरी है कि उस पर वो टैक्स बचाए कैसे, क्योंकि देखिए ये टैक्सेबल हो जाता है। क्योंकि जब हम Capital Gain की बात करते हैं या कैपिटल Asset की बात करते हैं, वहाँ पर टैक्सेबल जैसी चीज़ें आ जाती हैं, तो उनको बचाना बहुत ज़रूरी है। ऐसे में मैं यहाँ पर यह जानना चाहूँगा कि जो Capital Gain है, लॉन्ग टर्म Capital Gain है, उसको हम कंप्यूट कैसे करने हैं, माने Calculate कैसे करने हैं लॉन्ग टर्म जो Capital Gain होते हैं।
सर इसके लिए फार्मूला दिया उन्होंने, आप अपनी सेल कॉस्ट निकाल, सेल प्राइस रहकर जिस पे आप बेचने वाले हैं उस फिगर को उठाइए। इसके बाद आप देखिए आपने Asset खरीदा कब था। अब इसमें एक वर्ड आता है इंडेक्सेशन का। इंडेक्सेशन में बेसिकली हम इन्फ्लेशन की कॉस्ट इन्फ्लेट करते हैं कॉस्ट को बेस रेट लेते हुए, जिस साल में एक्चुअल में आपने Asset खरीदा था अपना, उस साल का हम बेस रेट लेते हैं। लेट फॉर एग्जांपल हम आज इसको बेचने वाले हैं इस फाइनेंशियल ईयर में, तो इस फाइनेंशियल ईयर का हम इंडेक्सेशन का रेट उठाएंगे और लेट एज्यूम दस साल पहले का हमारे पास Asset था तो दस साल पहले का हम इंडेक्सेशन रेट उठाएंगे, कॉस्ट को उस पर इन्फ्लेट करेंगे अपनी, वो हमारी कॉस्ट हो जाएगी एक्विजिशन कॉस्ट। सिमिलर फुटिंग पे अगर हमने कोई इंप्रूवमेंट करा है Asset में तो कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट को ऐड करेंगे और इन सारी कॉस्ट को लेने के बाद कोई और एक्सपेंडिचर भी उससे रिलेटेड डायरेक्ट है तो उसको ऐड करेंगे, उसको भी इन्फ्लेट करेंगे, डिफरेंस निकालेंगे, जो डिफरेंस हो जाएगा वो हमारा लॉन्ग टर्म Capital Gain हो जाएगा। उस लॉन्ग टर्म Capital Gain पे अकॉर्डिंगली हम जो भी रेट प्रिस्क्राइब्ड है उसके लिए उस हिसाब से उस पर टैक्स दे देंगे, क्योंकि अब रेट्स भी आपके वेरी कर जाते हैं। आपके शेयर्स की बात है तो रेट्स अलग तरीके से मूव करते हैं। आपके अगर जैसे हाउस प्रॉपर्टी की बात कर लो, जो आपका बेसिक क्वेश्चन हाउस प्रॉपर्टी के आसपास घूम रहा है, तो हाउस प्रॉपर्टी में आपके रेट अलग तरीके से चलते हैं, जहाँ पर उन्होंने ट्वेंटी परसेंट यहाँ पे दिया है और उधर आपका पंद्रह परसेंट और दस परसेंट दिया अलग अलग केस में।
चलिए रजनीश जी, आपने लॉन्ग टर्म को कैसे हम लोग कंप्यूट करते हैं, कैसे Calculate करते हैं लॉन्ग टर्म Capital Gain को, इसके साथ ही शॉर्ट टर्म Capital Gain भी है, शॉर्ट टर्म Capital Gain को कैसे Calculate करेंगे, क्योंकि दोनों बहुत मायने रखते हैं।
सर लॉन्ग टर्म में तो मेहनत है, शॉर्ट टर्म में कुछ भी नहीं है। आपके पास सेल प्राइस है, आपके पास कॉस्ट प्राइस है, जो डिफरेंस आपका हो जाएगा वो आपकी शॉर्ट टर्म Capital Gain हो जाएगी।
जी देखिए, जैसे कि अभी आपने इंडेक्सेशन की बात करी, ये जो बेनिफिट ऑफ इंडेक्सेशन है इस स्थिति में मिलता है कि मैं कोई शॉर्ट टर्म कैपिटल है मेरे पास, उसको अगर मैं कहीं बेच रहा हूं, उसको Transfer कर रहा हूं, तो ऐसे में वहां कोई बेनिफिट नजर आता है इंडेक्सेशन के मायनों से?
नहीं, बिल्कुल नहीं। इंडेक्सेशन का देखो, इंडेक्सेशन आपकी कॉस्ट के डिफरेंशियल को कि इतने सालों तक आपने एक Asset को होल्ड करके रखा है, उससे रिलेटेड कॉस्ट का बेनिफिट देने के पर्पज से आपका इंडेक्सेशन लाया गया है। शॉर्ट टर्म में तो आप साल के विदिन ही आप किसी Asset को बेच रहे हो तो वहाँ पे आपकी ये पॉसिबिलिटी नहीं बनती है। प्लीज़
तो देखिए, जैसे कि लगातार हम जानकारी दे रहे हैं आपको कि ये जो Capital Gain है इसके तहत आप कैसे अपना टैक्स बचा सकते हैं। अभी तक हमने आपको बताया कि दरअसल है क्या क्या। अब हम आगे जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे हम आपको लगातार बताते जाएंगे कि यहाँ पर टैक्स कैसे आपको बचाना है, कैसे ट्रांसफर के बीच में कैसे आप इसको रिप्लेस कर सकते हैं, कैसे तमाम चीज़ें वो कर सकते हैं जिससे आप यहाँ पर टैक्स बचा सके। इसके साथ अब मैं आता हूँ रजनीश जी एक बात पर कि 1 अप्रैल 2001 से पहले अगर मेरे पास कोई प्रॉपर्टी थी, कोई Asset थी, तो उसको जब मैं ट्रांसफर करता हूं या फिर कोई स्पेशल मेथड है कि उसकी कॉस्ट को Calculate करने के लिए अगर एक्विजिशन के लिए बात होती है तो?
आपके पास पुराना Asset है, एक चार दो हज़ार एक की वैल्यूएशन कराइए, एक चार दो हज़ार एक का बेस रेट लीजिए, इस इस साल का आप इंडेक्सेशन कॉस्ट लीजिए, उसको इन्फ्लेट करिए फिगर को, वो आपकी रिवाइज कॉस्ट हो जाएगी।
अच्छा, मतलब अगर मेरे पास कोई प्रॉपर्टी है वो 1985 की है, 1975 की है, तो उसको Calculate करने के लिए फर्स्ट अप्रैल 2001 ही को लिया जाएगा, उसी को कंसिडर किया जाएगा। ओके, स्टैंडर्ड बना दिया गया है गवर्नमेंट की तरफ से। अब एक और सवाल मेरा, कोई अनडिस्क्लोज्ड इनकम है, ठीक है रजनीश जी, उसको डिक्लेयर किया गया है डिक्लेरेशन स्कीम के अंदर 2016 की, तो यहां पर क्या कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन होगी ऐसे कैपिटल Asset के लिए, क्या एक्वायर करने की कॉस्ट रखी जाएगी?
सर अगर आप 2016 की बात करें तो इनकम डिक्लेरेशन स्कीम थी, हाँ, उसमें अगर आपने कोई Asset डिक्लेयर किया हुआ है तो आपने वहाँ पे एक वैल्यू है जो सरकार को दी होगी, जो एक्सेप्टेड वैल्यू होगी, और वही आपकी कॉस्ट मान ली जाएगी, जिसके बेसिस पे आज जब भी आप सेल करोगे तो आप अपनी Capital Gain की कैलकुलेशन करोगे। तो that will be a cost for the purpose of sale today.
Okay, जैसा कि रजनीश जी सबसे पहले ही प्रोग्राम के स्टार्ट होते वक्त ही आपने मुझको बताया था कि कैपिटल Asset को जब हम ट्रांसफर करते हैं तो उसमें Capital Gain जो होता है वो टैक्सेबल होता है, उस पर टैक्स लगता है। यहां पर ट्रांसफर स्पेसिफिक बात करता हूं, यहां पर ट्रांसफर वर्ड जो है उसके कितना, कितना बड़ा उसका दायरा है, क्या क्या आता है इसके अंदर ट्रांसफर के अंदर?
Transfer, if you say if you are selling something, it's a transfer. Transfer अगर आप किसी चीज़ को एक्सचेंज कर रहे हो, it can be for money, it can be for any other asset, exchange भी आपके ट्रांसफ़र में आ जाता है। कभी कभी होता है कुछ केसेस में you are relinquishing the right, तो यानी सेल की बात करी, एक्सचेंज की बात करी, रिलिंक्विशमेंट ऑफ राइट की बात करी, एक्सटिंग्विशमेंट ऑफ राइट की बात करी। कई बार होता है सरकार आपकी प्रॉपर्टी को एक्वायर कर लेती है, कंपलसरी एक्विजिशन हो गया आपकी प्रॉपर्टी का, वो भी ट्रांसफ़र में आ जाएगा। इसके बाद इन्होंने जीरो कूपन बॉन्ड वगैरह की बात करी है, जब उनकी मैच्योरिटी आ जाती है तो वो वाली चीज़ भी आपके पास आ जाती है। तो इस तरीके से ये सारी जो चीज़ें हैं, जब भी आपके पास से फैक्चुअली Asset आपके पास से ट्रांसफ़र हो गया for virtue of any these reasons, तो उसको हम जो है ट्रांसफ़र मानेंगे और उसको Capital Gain में लेके आ जाएंगे। प्लीज़।
जी देखिए, बिल्कुल रजनीश जी, जब हमने ट्रांसफर की बात करी दी है तो लोगों के जहन में ये सवाल जरूर आया होगा कि कोई Asset को अगर Gift के तौर पर ट्रांसफर करता है, देखिए रजनीश जी बहुत आम बात है कि Gift के तौर पर भी एसेट्स जो है वो ट्रांसफर होती हैं। जब हम Gift के तौर पर किसी Asset को ट्रांसफर कर देते हैं तो ऐसे में जो Capital Gain है उसका कैलकुलेशन कैसे किया जाएगा?
सर, जब आप किसी को गिफ्ट देते हो किसी प्रॉपर्टी को, एज्यूम कि आप अपनी प्रॉपर्टी अपने ब्रदर को या किसी को गिफ्ट कर रहे हो, तो at the time of transfer आपका टैक्सेबिलिटी उस समय पे नहीं आती, को आपको टैक्स सरकार उस समय पे नहीं लेती। बट ये ट्रांसफ़र है, ये ट्रांसफ़र है अपने आप में। हाँ, ये है कि आपकी टैक्सेबिलिटी डिफर करती। जब अगला पर्सन उस प्रॉपर्टी को बेचेगा जिसको आपने गिफ्ट दिया है, तो फिर उस समय जिस साल में वो सेल करेगा उस साल की आप वैल्यू पकड़ोगे और आपने पीछे जो जिसने गिफ्ट किया है उसकी जो कॉस्ट होगी वो कॉस्ट ली जाएगी उसके लिए। तो आपका पीरियड ऑफ होल्डिंग के लिए ये एसेस होता है। बाकी जिस साल में जिसको आपने गिफ्ट किया वो सेल करेगा, टैक्सेबिलिटी हम उस साल में कर देंगे।
ओके, देखिए इस बीच रजनीश जी आपके लिए एक सवाल भी आ गया। सवाल यह है कि एक प्रॉपर्टी है, एक व्यक्ति है, उसने प्रॉपर्टी जो है वो पांच साल पहले खरीदी है। वो आज ये पूछ रहा है आपसे कि वो प्रॉपर्टी अगर वो आज बेचता है, पांच साल पहले खरीदी थी, आज बेचता है, तो ऐसे में जो उसे इनकम हो रही है क्या वो टैक्सेबल है? बहुत आसान सा सवाल है लेकिन फिर भी।
हाँ सर, बिल्कुल टैक्सेबल होगी। पाँच साल के मतलब लॉन्ग टर्म Capital Gain में जाएगा, वो अपना प्रॉपर इंडेक्सेशन करें, cost of improvement, cost of purchase, in in values को और जो भी कॉस्ट उनकी लगी है उसको परचेज़ करने में उसको ऐड करें और इसके बेसिस पे जो भी इनकी कॉस्ट आती है उसको सेल प्राइस में से रिड्यूस करके डिफरेंशियल पे उनका टैक्स बनता है। लॉन्ग टर्म Capital Gain है, हाउस प्रॉपर्टी की बात है, ट्वेंटी परसेंट वो टैक्सेबल हो जाए।
ओके रजनीश जी देखिए ऐसा है, आप एक्सपर्ट हैं, आपको तमाम जानकारियां हैं, हर सेक्शन के बारे में आप बहुत अंदर से जानते हैं, तो ऐसे में एक आम आदमी नहीं समझ पाता इन चीज़ों को। तो कहीं ना कहीं अगर Capital Gain पे टैक्स की बात हो रही है तो कहीं ना कहीं तो एग्जम्पशन दिए जरूर गए होंगे। तो ऐसे में एक सेक्शन निकलकर सामने आता है, वो है सेक्शन टेन। तो ऐसे में ये बताइएगा, इस सेक्शन में जब एग्जम्पशन की बात होती है तो वो एग्जम्पशन किस तरह के और किन किन स्पेशल केसेस में दिया जाता है?
सर, हमारे पास एग्जेम्पशंस भी हैं और सरकार ने बेनिफिट्स भी दिए हैं कुछ सेक्शंस में। अगर आप अभी एक्सेप्शन एग्जेम्पशन की बात करो तो एग्जेम्पशन में उन्होंने, जैसे अभी हमने पीछे शेयर्स और सिक्योरिटी की बात करी थी, तो उन्होंने उसमें अगर एग्रीकल्चरल लैंड है सेक्शन टेन थर्टी सेवन में उसके Capital Gain को उन्होंने छोड़ा हुआ है। कुछ Asset अगर आप लैंड पूलिंग स्कीम में आंध्र प्रदेश का, आंध्र प्रदेश में जो कॉन्सेप्ट आया था पीछे कैपिटल सिटी वाला, उसमें अगर गया तो उसको एग्जेम्प्ट किया हुआ है। पीछे उन्होंने टेन थर्टी एट में भी एक बेनिफिट दिया हुआ था, हालांकि वो तो इस बार विड्रॉ कर लिया। तो छोटे छोटे बेनिफिट हैं एग्जेम्पशन के जो अब रहते हैं। बाकी बेनिफिट्स, हाँ ये सेक्शन है कुछ इसमें सेक्शन 54 जिसमें अलग से उन्होंने अच्छे बेनिफिट्स दिए हैं अगर पर्सन उसको प्रॉपरली प्लान कर पाए तो। प्लीज़।
जी बिल्कुल राजेश जी देखिए, जहां पर टैक्स की बात होती है वहां पर स्लैब की बात जरूर होती है, क्योंकि टैक्स अगर लगाया गया है तो कोई ना कोई स्लैब या फिर कोई ना कोई स्टैंडर्ड या फिर कोई ना कोई दायरा जरूर वहां पर दिया गया होगा सरकार के जरिए। तो ऐसे में ये जानना चाहूंगा मैं यहाँ पर रजनीश जी आपसे कि यहाँ पर जब Capital Gain पर टैक्स की बात होती है तो उसका जो रेट है क्या लगाया जाता है, किस रेट से वो तय किया जाता है?
Capital Gain हमने बताया आपको सेपरेट चैप्टर है, तो इसकी एसेसिबिलिटी सेपरेट तरीके से होती है। आ, ये अभी हमने चर्चा भी रादर करी थी कि अगर आपके शेयर्स हैं और शेयर्स या equity oriented fund, equity shares की बात करें तो टैक्सेबिलिटी 15 परसेंट की है। आ, अभी हम लॉन्ग टर्म की बात करें तो, और अगर लॉन्ग टर्म में आपके पास equity share equity oriented fund है तो उसमें आपका ट्वेंटी परसेंट की टैक्सेबिलिटी चली जाती है। अगर आपका गेन जो है मोर देन वन लाख का है तो उस पर टेन परसेंट की आपकी टैक्सेबिलिटी आती है। तो नॉर्मल सिनेरियो में है Capital Gain. जब आप लॉन्ग टर्म Capital Gain की बात करते हो तो आप जैसे फॉर एग्जांपल हम आपके इंडिविजुअल की असेसमेंट की बात करें तो आप पाँचों हेड में अपनी इनकम आप लेते हो। पाँचों हेड की इनकम में से आप लॉन्ग टर्म Capital Gain वाली इनकम को अलग रखते हो, क्योंकि बाकी बैलेंस जो है वो स्लैब रेट के हिसाब से टैक्सेबल है, लेकिन लॉन्ग टर्म वाला आपका ट्वेंटी परसेंट या पंद्रह परसेंट एज द केस में भी टैक्सेबल होगा, तो वो आप जीटीआई में से उसको अलग से असेस करते हो। ये तो क्या लॉन्ग टर्म में। शॉर्ट टर्म Capital Gain की जब आप बात करते हो तो वो नॉर्मल जैसे आप अपनी पाँचों हेड की इनकम लोगे, चारों हेड की, उसी में पांचवा हेड Capital Gain भी हो गया। नॉर्मल आप उसकी इनकम जोड़ोगे और नॉर्मल तरीके से उसके ऊपर स्लैब के हिसाब से आप अपने टैक्स असेस करके टैक्स पे कर दोगे। प्लीज़
जी देखिए, मेजॉरिटी ऑफ केसेस में रजनीश जी क्या होता है कि मैंने कोई प्रॉपर्टी ली, उस प्रॉपर्टी से जो मेरे को इनकम हुई, कई मामलों में ऐसा होता है कि उसको रीइन्वेस्टमेंट की जरूरत पड़ जाती है, रीइन्वेस्टमेंट कर देता है वो व्यक्ति। ये बड़ा चैप्टर है, ब्रॉड है, लेकिन इसको जानना बहुत जरूरी है। ये बताइएगा कि कोई प्रॉपर्टी है, उसको अगर मैं बेचता हूं, उससे जो इनकम आती है उसको रीइन्वेस्ट कर देता हूं, ऐसे में क्या बेनिफिट है, कहाँ है और किस तरीके से सरकार के द्वारा दिए जाते हैं?
सेक्शन 54 में आप लेके जा रहे हो। 54 में इसमें काफ़ी ऐसे रेलेवेंट सेक्शंस हैं जो आपको बेनिफिट देते हैं अलग अलग लेवल पे। आप इंडिविजुअल हो, एचयूएफ हो या एनी पर्सन की केस में भी वो कैटेगरी कवर करते हैं। हम आपको फटाफट इसको ब्रीफ करते हैं। जैसे आपने हाउस प्रॉपर्टी कल को आपके पास थी, आज आप हाउस प्रॉपर्टी अपनी सेल आउट करते हो। सेल आउट करने के बाद अब आज आपको सेल करने के बाद वन ईयर पहले से टू ईयर बाद तक में या तो आप प्रॉपर्टी एक्वायर कर लेते हो या आप अगले तीन सालों में प्रॉपर्टी कंस्ट्रक्ट करा लेते हो। अगर पीछे प्रॉपर्टी जो बेची थी उसमें जो भी Capital Gain आपको हुआ है वो Capital Gain आपका एग्जेम्प्ट हो सकता है, यहाँ पे आपको छूट मिल सकती है। कंडीशन उन्होंने दे दी कि जो भी आपके पास Capital Gain हुआ है उससे ज़्यादा वैल्यू का आपने नया asset खरीदा है। क्लियर है? अगर आपने उससे कम कम वैल्यू का खरीदा है तो हाँ देखो फिर टैक्सेबिलिटी वहाँ पे आ जाएगी। यानी आप अगर उससे हायर वैल्यू पे अगर आप asset परचेस कर लेते हो नया वाला तो आपको बेनिफिट दे देते हैं। ये हो गया कैपिटल हाउस प्रॉपर्टी में। इन्होंने कहा अगर आपके पास एग्रीकल्चरल लैंड है, एग्रीकल्चरल लैंड आप पिछले दो सालों से यूज़ कर रहे हो, एग्रीकल्चर के लिए यूज़ कर रहे हो, सेल करते हो, सेल करने के बाद विद इन टू ईयर्स अगर आप अपना दूसरा एग्रीकल्चरल लैंड खरीद लेते हो तो उन्होंने कहा ठीक है आपको Capital Gain से छूट दे देते हैं। अगेन कंडीशन वही आती है कि आप उसमें नया जो खरीदते हो तो Capital Gain के ऊपर वैल्यू, तो पूरा पूरा Capital Gain आपको बेनिफिट दे देंगे, अदरवाइज वो आपका बैलेंस Capital Gain होगा, उसकी टैक्सेबिलिटी की बात करेंगे। ये तो हो गया दो आपके कैपिटल Asset. कई बार होता है आपने आपके पास इंडस्ट्रियल लैंड है, इंडस्ट्रियल लैंड आप बेचते हो, इंडस्ट्रियल लैंड में भी उन्होंने बेनिफिट आपको दिया कि आप नया परचेज करते हो तो आपको उसमें Capital Gain का बेनिफिट मिल जाएगा। आपके पास कोई और लॉन्ग टर्म कैपिटल Asset है, उस कैपिटल Asset को आप यूज़ करने वाले हो हाउस प्रॉपर्टी खरीदने के केस में, आपको वहाँ भी बेनिफिट मिलता है। आपने आपके पास एसेट्स हैं, आप उन एसेट्स को लेके जा रहे हो और एस में आप नया अपना सेटअप लगाने वाले हो तो आप यहाँ से उन एसेट्स को शिफ्ट करके वहाँ लेके जाते हो। उन्होंने कहा उसमें भी जो आपको जो कॉस्ट आती है उसमें Capital Gain का आपको बेनिफिट देते हैं। कई बारी आप अपने बिजनेस को शिफ्ट करते हो, प्लांट एंड मशीनरी को शिफ्ट करते हो, आप अर्बन एरिया से उसको शिफ्ट करके कहीं बाहर लेके जा रहे हो, उसमें भी अगर आपको Capital Gain का कोई बेनिफिट आ रहा है तो उसको आपको वो आ, सरकार उसको आपको एग्जेम्पशन दे देती है वहाँ पे। तो ऐसे उन्होंने कई सारे बेनिफिट्स दिए हुए हैं। अपने आप में ये बहुत बड़ा मतलब पार्ट हो जाता है इसमें।
जी बिल्कुल रजनीश जी, एक चीज़ जाननी थी आपसे, ऐसे कोई बॉन्ड्स हैं जिसमें अगर मैं इन्वेस्ट करता हूं तो वहां पर मुझे टैक्स रिलीफ मिलता है?
देखो, सेक्शन चौवन जो हमारा है वो लॉन्ग टर्म Capital Gain में आपको बेनिफिट देने की बात करता है। उसमें से एक बेनिफिट ये भी है कि अगर आपका लॉन्ग टर्म Capital Gain हुआ है और विद इन स्पेसिफाइड पीरियड आप उसमें से कुछ अमाउंट उठा के पर्टिकुलर बॉन्ड्स में इन्वेस्ट कर देते हो तो वहाँ पे बेनिफिट है। अब बॉन्ड्स में आप ले लेते हो, रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन का बॉन्ड हो गया आपका, इंडियन रेलवे का बॉन्ड हो गया आपका, पीछे आपका उसका आया था पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन वगैरह हो गया, तो इन बॉन्ड्स में अगर आप इन्वेस्ट करते हो तो यस आपको वहाँ पे भी Capital Gain का बेनिफिट मिलता है। प्लीज़ का
बिल्कुल रजनीश जी, तो जिस तरह से रजनीश जी ने आपके सवालों के यहाँ पर जो जवाब दिए हैं, मैं उम्मीद करता हूँ इससे आपको बहुत फ़ायदा मिला होगा। और किस तरीके से यहाँ पर आपको कैसे टैक्स बचाना है, किस तरीके से रीइन्वेस्टमेंट करके आपको यहाँ पर अपनी जेब जो खर्च है उस पर बोझ नहीं पड़ने देना, इसमें रजनीश जी हमारी मदद कर रहे थे। Thank you so much Rajneesh ji for coming into our show.
thank you, thank you Kavendra ji.
तो यहाँ पर किस तरीके से टैक्स बचाना है, किस तरीके से कहाँ अपना पैसा इन्वेस्ट करना है और किस तरीके से ये जो पेचीदा जो यहाँ पर सवालात हैं इनसे कैसे बचना है, इन सब के जवाब है Tax Planning. तो आप हमारे साथ हमेशा बने रहिए, Tax Planning लगातार देखते रहिए और बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिएगा Newz World India के साथ। धन्यवाद।